हाय my family, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो फ्रेंड, आज बहुत इंटरेस्टिंग रेसिपी बनने वाली है, तो चलिए देखते हैं। आपको तो पता चल ही गया होगा। तो ये चावल ले लिए हैं, चावल कोई भी ले सकते हैं जो आपके घर में डेली यूज में बनता है। ये चावल ले लिए, इसमें हम पानी डाल देंगे। अच्छे से चावल में पानी डाल दीजिए ताकि अच्छे से चावल भींग जाए। ये उड़द की दाल है, ये हमारे पास छिलका वाली थी, वो हम ले लिए हैं। इस इसमें हम पानी डाल देते हैं और इन दोनों को भींगने के लिए हम छोड़ देते हैं। ये अपना तीन से चार घंटे आराम से भींगेंगे और फिर दूसरा कुछ काम करते हैं। तो इनको ढक के रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। यह अच्छे से भींग के रेडी हो गए हैं। तो इसको हम पीस देंगे। शाम के टाइम मैं पीस रही हूँ, सात बज रहे हैं अभी। तो इसको अच्छे से पीस दी दी हूँ। अच्छे से इसको बारीक पीसना है। दो तीन बैच में अच्छे से पिसा गया तो उड़द दाल भी पीस दी हूँ। और इनको हम ओवरनाइट के लिए, पूरा रात के लिए हम छोड़ देंगे। अब
ये दूसरे दिन की क्लिप है, चलो हम रेडी करते हैं।
पहले सांभर बना लेते हैं। फुल रेसिपी आपको देखने को मिलेगी, वीडियो स्किप नहीं करिएगा। सांभर बनाने के लिए हमने दाल ले लिया है तुअर की, यानी अरहर की, टमाटर डाल दिए हैं, प्याज और लौकी। इसमें बैगन और भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल सावन चल रहा है तो बैगन खाते नहीं हैं और सब्ज़ी मेरे पास थी भी नहीं। जिस जो जो सब्ज़ी हमारे पास थी उससे मैं बनाई हूँ सांभर। अब इसमें हम पानी, नमक, हल्दी डाल दिए और पानी इसको हम पकने के लिए रख देंगे। आराम से चार पाँच सीटी लगाने तक अच्छे से पका लेना है। इधर आरू परेशान कर रही थी तो कुकर का ढक्कन लगाने थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही थी, बट कोई नहीं। और इधर आरू के लिए बना रही हूँ उत्पम, तो ये रेडी हो रहा है। ये नॉर्मल चावल वाला ही था, बैटर रखा था, उसमें वो प्याज टमाटर वगैरह डाल के बना रही थी। तो ये दाल रख दूँगी, दाल आराम से पक पकती रहेगी। इधर हम तड़के की तैयारी कर लेती हूँ। तेल ले लिए हैं, जीरा डालेंगे, मेथी डालेंगे, आप इसमें हींग भी डाल सकते हैं आपको पसंद है तो। और मैं हरी मिर्च डाल दी हूँ, तो ये सारी मिर्ची नहीं जाएंगी, इस इसको हम फ्राई करूँगी, दो दो निकाल लूँगी, एक छोड़ दूँगी। और इसमें आप लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं करती लाल मिर्च ज़्यादा, हरी मिर्च ही यूज करती हूँ। वो डाल दी हूँ इसमें प्याज, और चाहिए कड़ी पत्ता, मीठी नीम की पत्ती, पाँच छः पत्ती हम उसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है, जैसे इसका कलर चेंज हो जाए। अब कलर चेंज हो गया है तो इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी अच्छे से सोटे कर लेना है जैसे, और इसमें डालेंगे नमक, हल्दी और धनिया पाउडर। बेसिक मसालों से बनता है, बस थोड़ा सा इसमें सांभर मसाला या डालना पड़ता है और थोड़े बहुत चीज़ें और होती हैं। तो आप देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। इसको अच्छे से टमाटर को पका लेना है और जैसे टमाटर से तेल अलग होने लगे ना, फिर इसमें हम दाल ऐड करेंगे।
अच्छे से टमाटर गल जाएगी। तो ये दाल ऐड कर दिए हैं हम। दाल में अच्छे से उबाल आ जाएगा तो इसमें आप आमचूर या फिर इमली के पल्प ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैं आमचूर ऐड करूँगी। तो अच्छे से थोड़ा सा मैश कर लेना है, जो आपको सब्जियों की टुकड़े दिखे थे। ये आमचूर मैं डाल दी हूँ। आप यहाँ इसकी जगह पे आप इमली की चटनी, इमली का पल्प यूज कर सकते हैं। और यहाँ मैं सांभर मसाला डाल रही हूँ। ये तो हमारा बन के रेडी हो गया है। अब हम चलो बना लेते हैं मसाला, आलू वाला मसाला डोसा में फिल करने के लिए। ये तेल ले लिए हैं और इसमें हम डालेंगे फिर से जीरा डालेंगे, मेथी डाल दिए हैं। मेथी हम लोग हर एक सब्जी में डालते हैं, बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। लहसुन डाल दिए हैं और प्याज भी डाल दिए हैं और मिर्ची भी डाल देंगे थोड़ा सा, एक बारीक काट के रख लिए थे। और इसको भी अच्छे से सौटे कर लेना है, थोड़ी देर तक इसको भून लेना है। जैसे इसका कलर चेंज हो जाए तो हम जो आलू रखे थे उसको हम डाल देंगे। तो ये देखिए अच्छे से ही भून जाएगा। और आलू पीछे पीछे शरारत कर करते जा रही थी तो आलू का क्लिप नहीं ले पाई थी, जो कि थोड़ा सा प्रॉब्लम आज जल्दी भी थी। तो ये आलू मैं डाल दी हूँ इसमें। और वही बेसिक मसाला डालना है जो अपन डेली यूज में, तो हल्दी, नमक और धनिया पाउडर, और आप चाहें तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। हमारा बेसिक मसाला नमक, हल्दी, धनिया पाउडर ही रहता है। गरम मसाला कभी कभार थोड़ा सा हम यहाँ अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे, स्वाद बहुत अच्छा आता है इससे। ये हमारा मसाला भी भून के रेडी है। अच्छे से इसको भून लेना है, अच्छे से इसमें फ्लेवर आ जाता है। तो थोड़ा सा पानी डाल दिए थे, अच्छे से ये बन के तैयार हो गया है। और ये देखिए इसमें अच्छे से इसको देख लिए हैं, देखिए कितना अच्छे से इसमें खमीर उठ गया है, अच्छे से फूल गया था। इसमें कोई अभी इनो वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं। तो इसको अच्छे से फेंट लेना है। और इस अच्छे से अब यहाँ मेरे पास ब्रश नहीं था तो एक जुगाड़ लगाई हूँ, प्याज काट के उसमें फॉक चम्मच डाल दी हूँ और उसी से तेल चुपड़ रही हूँ। तो अच्छे से तेल चुपड़ देना है, पानी के छींटे मारना है और अच्छे से पहुँच देना है। टेम्परेचर पहले हाई रखना है, इसके बाद पूरा जब फैलाते टाइम पूरा लो रख लेना है टेम्परेचर को, पूरा एकदम मध्य धीमा कर लेना है। और ये वेटर डालेंगे, अच्छे से फैला देंगे। और ये देखिए एकदम गोल्डन गोल्डन से किनारे किनारे हो गए हैं ना, तो इधर से हमारा डोसा पक गया, उधर से आलू की स्टफिंग भरेंगे और ये हमारा डोसा बनके तैयार है। तो ऐसे ही अब आपको डोसा बनाना है, बहुत आसान बन जाता है और कोई दिक्कत नहीं। तो आप लोग भी घर पे बनाइए और इन्जॉय करिए। इसी तरीके से सारे डोसे हम बारी बारी से बनाते जाएंगे। थोड़ा सा किनारे से तेल डालना है और फटाफट से डोसे बन के तैयार हो जाते हैं।
तो आप ये कंटिन्यू ये इसी तरीके से बनाते जा रही हूँ। एक बार इस बार मैं कटोरी से डालूँगी और चम्मच से फैलाऊँगी। तो ये आप देख लीजिए, ये मैं कुछ खाली मतलब बिना मसाले वाला डोसा बनाई तो उसमें मसाला स्टफिंग नहीं डाल रही थी, क्योंकि स्टफिंग डाल दो और थोड़ी देर से खाओ तो लूज हो जाता है। तो ये कड़क कड़क ही चाहिए, करारा करारा। तो देखो हमारे सारे करारे करारे डोसा बन के तैयार हैं, बहुत परफेक्ट तरीके से बने हैं, आप देख सकते हैं। इसमें बहुत अच्छा सा कुरकुरापन है। तो आप लोग देख लीजिए। चलो थाली लगा, नारियल की चटनी, मसाला और सांभर डोसा थाली रेडी है। आ जाइए फटाफट से। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को एक लाइक करें, न्यू है तो सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। ये कुछ क्लिप थी डाल दिए हैं, एंजॉय करिए।